जय श्री हरि। Spiritual gyan में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। आज की वीडियो में हम जानेंगे स्कंद पुराण की एक कथा के अनुसार पापी मौज में क्यों रहते हैं और पुण्यात्मा को कष्ट क्यों उठाने पड़ते हैं। बहुदक नामक एक तीर्थ था। यहाँ नंद्रभद वैश्य धर्मचारी सदाचारी पुरुष रहते थे। उनकी साध्वी पत्नी का नाम कनका था। नंद्रभद चंद्रमौली भगवान शंकर के बड़े भक्त थे। बहुदक में कपिलेश्वर महादेव के नाम से प्रसिद्ध एक शिवलिंग था। नंद्रभद तीनों समय कपिलेश्वर की पूजा करते थे। नंद्रभद कम से कम लाभ लेकर माल बेचा करते थे और ग्राहकों के साथ बराबरी और ईमानदारी का व्यवहार रखते थे। गलत माल और बुरा सामान नहीं बेचते थे और जो कुछ मिल जाता उसी में संतुष्ट रहते थे। नंद्रभद का जीवन सन्यासियों जैसा था। सब नंद्रभद का सदाचारी संपन्न सुखमय जीवन की प्रशंसा करते। नंद्रभद के पड़ोस में रहने वाला सत्यव्रत जो बड़ा ही नास्तिक एवं दुराचारी था, उनसे जलता था। सत्यव्रत चाहता था कि किसी प्रकार नंद्रभद का कोई दोष दिख जाए तो उसे धर्म के मार्ग से गिरा दूं। नंद्रभद पर झूठे आरोप लगाना और सदा उनके दोष को ही ढूंढते रहना उसका स्वभाव बन गया था। दुर्भाग्यवश अचानक नंद्रभद का इकलौता पुत्र गंभीर रूप से बीमार हो गया। नंद्रभद ने दुर्भाग्यमान शोक नहीं किया। पुत्र के बाद उनकी पत्नी कनका भी गंभीर रूप से बीमार हो गई। नंद्रभद पर विपत्तियां आई देखकर उनके पड़ोसी सत्यव्रत को बड़ी खुशी हुई। उसने सोचा कि शायद नंद्रभद को धर्म से भटकाने का यही अवसर है। उसने नंद्रभद को सांत्वना देने का ढोंग करते हुए कहा, तुम्हारे जैसे धर्मात्मा को यह दुख उठाना पड़ रहा है, लगता है कि धर्म कर्म सब ढकोसला है। कई बार सोचा कि मैं तुमसे कहूँ, पर संकोचवश कहा नहीं। दिन में तीन बार पूजा, स्तुति सब व्यर्थ है भैया। नंद्रभद, धर्म के नाम पर क्यों इतना कष्ट उठाते हो? जब से तुम इस पत्थर पूजन में लगे हो तब से कोई अच्छा फल तो मिला नहीं। ऊपर से इकलौता पुत्र और पत्नी दोनों बीमार हो गए। भगवान होते तो क्या ऐसा होने देते? पुण्य और पाप सब कुछ कल्पना है। नंद्रभद, तुम्हें तो मेरी यह सलाह होगी कि झूठे धर्म को छोड़ आनंद पूर्वक खाओ, पियो और भोगो, यही सत्य है। सत्यव्रत की बातों का नंद्रभद पर कोई प्रभाव नहीं पड़ा। वह बोले, सत्यव्रत जी, आप अपने आप को ही धोखा दे रहे हैं। क्या पापियों पर दुख नहीं आते? क्या उनके पुत्र और स्त्री बीमार नहीं होते? जब सज्जन दुखी होता है तो लोग सहानुभूति जताते हैं, पर दुराचारी के दुख पर कोई सहानुभूति नहीं दिखाता। अतः धर्म पालन करने वाला ही ठीक है।
अंधा सूर्य को नहीं जानता, पर सूर्य तो है ना। ईश्वर के बिना संसार का संचालन नहीं हो सकता। सत्यव्रत ने उसे टोक कर पूछा, देवता हैं तो दिखाई क्यों नहीं देते? नंदभद्र ने कहा, देवता आपके पास आकर याचना नहीं करेंगे कि आप हमें मानिए। बातचीत बहस में बदलने लगी। नंदभद्र अधिक विवाद नहीं चाहते थे, उठकर चले गए। पर उनके मन में यह विचार आया कि भगवान सदाशिव का साक्षात दर्शन करके पूछूं, आप आपके बनाए संसार में सुख दुख, जन्म मरण आदि कलेश क्यों हैं? यह दोष रहित क्यों नहीं है? नंदभद्र शिव मंदिर आए, कपिलेश्वर लिंग की पूजा की और भगवान के आगमन की प्रतीक्षा करने लगे। सोच लिया कि जब तक भोलेनाथ दर्शन नहीं देंगे तब तक मैं ऐसे ही खड़ा रहूंगा। लगातार तीन दिन और तीन रात नंदभद्र वैसे ही खड़े रहे। चौथे दिन एक बालक उस मंदिर में आया। वह गलित कुष्ठ का रोगी भयानक पीड़ा से कराह रहा था। उसने नंदभद्र से पूछा, आप इतने सुंदर एवं स्वस्थ हैं, फिर भी आप दुखी क्यों लग रहे हैं? नंदभद्र ने अपना संकल्प उसे बताया। बालक ने कहा, अनचाहे का मिलना और मनचाहे का बिछुड़ना, इससे मानसिक कष्ट होता है। रोग और परिश्रम से शरीर को कष्ट होता है और यदि शरीर में कष्ट हो तो मानसिक कष्ट होना स्वाभाविक ही है। दोनों एक दूसरे के साथ जुड़े हुए हैं। फिर क्या किया जाए? नंदभद्र ने पूछा। बंधुवर, औषधि से शारीरिक कष्ट दूर होते हैं, पर मानसिक कष्ट को तो ज्ञान ही दूर कर सकता है। मस्तिष्क को यदि ज्ञान की सही खुराक दी जाए तो वह कष्ट मुक्त हो जाता है। बालक से ज्ञान भरी बातें सुनकर नंदभद्र ने फिर पूछा, हे ज्ञानी बालक, आपकी बात से मैं सहमत हूँ, पर एक प्रश्न है। इस लोक में पापी मनुष्य भी इतने धनी और सुखी क्यों होते हैं, जबकि उन्हें तो उनके कर्मों के कारण कष्ट में होना चाहिए था? भगवान के विधान में यह दोष क्यों? बालक ने कहा, सुख और दुख किसे कहते हैं, यह समझ का फेर है। मैं आपको थोड़ा विस्तार से बताता हूँ। संसार में चार प्रकार के लोग हैं। पहले वे जिनके लिए इस लोक तो सारे सुख सुलभ हैं, धन दौलत, सत्ता, प्रभाव, बाहुबल से कुछ भी, परंतु परलोक में उन्हें कुछ भी प्राप्त नहीं होता। उनके पूर्व जन्मों के जो पुण्य शेष हैं उसे वह इस लोक में भोग रहे हैं, लेकिन वे नए पुण्य नहीं कमाते। ऐसे लोगों का सुख भोग केवल इसी लोक तक है। अगले जन्म के लिए वे कुछ शेष छोड़कर नहीं जा रहे, तो उनका अगला जन्म बिल्कुल उसी रूप में होगा जिसे देखकर वे आज कांपने लगेंगे। दूसरे वे लोग हैं जिनके लिए परलोक में सुख का भोग सुलभ है।
परंतु इस लोक में नहीं, क्योंकि उनके पिछले जन्म के संचित पुण्य हैं ही नहीं। वे तपस्या करके नए पुण्य कमाते हैं, उससे परलोक में सुख का भोग उनको प्राप्त होगा। तपस्या से अर्थ केवल देव साधना ही नहीं होता, कर्म साधना भी तप होता है। उचित कर्म किसी भी तप से कम नहीं, क्योंकि संसार में रहते हुए सही मार्ग पर चलना कठोर साधना से ज़्यादा कठिन है। तीसरे वे लोग हैं जिनके लिए इस लोक में भी और परलोक में भी सुख भोग मिलता है, क्योंकि उनका पहले का किया हुआ पुण्य भी विद्यमान है और इस लोक में आकर भी वे उत्तम मार्ग का अनुसरण करते हुए कर्म तप से नए पुण्य बनाते रहते हैं। ऐसे लोग कोई कोई ही होते हैं। चौथे वे जिनके लिए ना तो इहलोक में सुख है और ना परलोक में, क्योंकि उनके पास पहले का कोई पुण्य संचित तो है नहीं और इस लोक में भी वे पुण्य कमा नहीं रहे। ऐसे नीच जनों को धिक्कार है। वे सर्वदा त्याग के योग्य हैं और इस लोक में अपमानित होते हुए ही जीवन बिताते हैं और ना जाने कितने जीवन ऐसे ही बीतेंगे जब तक कि मेरी तरह उन्हें किसी तपस्वी का मार्गदर्शन प्राप्त ना हो जाए। इसीलिए हे वैश्यवर, आप अपने पड़ोसियों, मित्रों द्वारा कही बातों को मन में मत रखो। सब सुनकर नंदभद्र ने उस बालक से पूछा, आप यहाँ कैसे पधारे हैं? आपने मेरे सब संदेहों को दूर कर दिया। इतनी कम आयु में इतना ज्ञान आपको कैसे सुलभ हुआ? बालक ने कहा, पूर्व जन्म में मैं अहंकारी, पाखंडी, व्यभिचारी था, जिसके चलते मैं वर्षों से नीच योनियों में भटक रहा था। भगवान व्यासदेव की ऐसी कृपा होती है कि हर योनि में मुझे मुक्ति का मार्ग बता देते हैं। उन्होंने ही मुझे आपके पास भेजा है। अब मैं सात दिन के बाद इसी तीर्थ में मरूंगा। आप मेरा अंतिम संस्कार कर दीजिएगा। वैश्यवर, ज्ञान का आयु से कोई संबंध नहीं है। ईश्वर को जिसे ज्ञान प्रदान करना होता है, जिसे माध्यम बनाकर उसे अपने भक्तों को जागृत करना होता है, वे उसे चुन लेते हैं। वह कोई भी हो सकता है, मेरे जैसा कुष्ठ पीड़ित जीव भी। अतः सहज भाव से स्वीकार करना चाहिए और ज्ञान जिससे भी मिले उसके प्रति विनीत रहना चाहिए। ऐसा करने से ईश्वर सदा आपको ज्ञानवान बनाए रखते हैं, किसी न किसी को भेजते रहते हैं। इतना बताकर उस बालक ने सूर्य मंत्र का जप करना आरंभ कर दिया। कुष्ठ के निवारण के लिए सूर्य मंत्र का जप ही किया जाता है। भगवान श्री कृष्ण के पुत्र सांब ने भी सूर्य की उपासना से कोढ़ मुक्ति पाई थी। सातवें दिन उस बालक ने अपने प्राण त्याग दिए। नंदभद्र ने विधि पूर्वक उसका अंतिम संस्कार किया।
नंदभद्र को जीवन की सच्चाई और सार्थकता का बोध हो गया था। शेष जीवन उन्होंने भगवान शिव और सूर्य की उपासना में लगा दिया और अंत में जीवन मरण से मुक्ति पाकर भगवान शिव को साक्षात प्राप्त किया। जिस कथा का श्रवण हम सभी ने किया है वो स्कंद पुराण की एक कथा है। वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें, कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव जरूर लिखें। इसी तरह की और वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.